हाय गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं BA 1st semester 2020 में आने वाली क्वेश्चन रक्षा एवं स्थानांतरित अध्याय, जिसे हम सैन्य अध्याय के नाम से भी पेपर को जानते हैं, जैसे डिफरेंस जानते हैं एंड स्टडीज जो होते हैं, जो आप पेपर देख रहे हैं 2022 के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन 2022 में आने वाले क्वेश्चन की बात करेंगे। जो भी छात्र पहली बार चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना। और आज के इस वीडियो में देखेंगे, मैं आपसे वादा करता हूं कि आपसे देखो एग्जाम से दो दिन पहले मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा, केवल 10 क्वेश्चन दूंगा तो आपके एग्जाम में आते होंगे। और इस वीडियो में केवल आप 18 से 20 क्वेश्चन देखेंगे जो मोस्ट इंपोर्टेंट है, आपको इसके अलावा कुछ और नहीं पढ़ना है, ठीक है, और पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो आप सभी छात्रों से कहना चाहूंगा अपने बुक, नोट्स, गेस पेपर जो भी आपके पास है तो आपको क्या कर लेना है, उसमें टिक लगा लेना है कि ये क्वेश्चन एग्जाम में याद करना है, बाकी कुछ ही मत पढ़ना, इसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना है, जो बता रहा हूँ वही पढ़ना है। यूपी के आल यूनिवर्सिटी, आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, एमजेपी से, मेरठ यूनिवर्सिटी से, कानपुर से, आगरा से, ठीक है, लखनऊ से, बनारस यूनिवर्सिटी से, या फिर महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ से, बल्दिया यूनिवर्सिटी से, लखनऊ प्रयागराज यूनिवर्सिटी से, जिससे भी हो, सबके लिए इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, याद रखना। आपको क्या कर लेना है, यदि आपके पास इसके नोट्स नहीं है तो नोट्स भी आप डाउनलोड कर पाएंगे, नोट्स के पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप वहां से जाकर डाउनलोड कर लीजिए, कोई इशू नहीं है, ठीक है। बहुत short ट्रिक से हमने नोट्स बना रखे हैं, आप वहां से कर सकते हैं। हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं Play Store से, वहां से भी आप पढ़ सकते हैं, ऐप का भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। पहला क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे, वो है रक्षा और स्थानांतरित अध्ययन क्या होता है, उनके उपयोग के बारे में, उनके महत्व के बारे में याद करेंगे। साथ ही साथ आपको पता है युद्ध क्या है, युद्ध क्या होता है, युद्ध की विशेषता क्या होती है, ये हम पढ़ेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। और युद्ध की विशेषता के बाद में हम करेंगे युद्ध के प्रमुख सिद्धांत कौन कौन से हैं, सिद्धांतों को देख लेना है युद्ध के। उसके बाद में आपको पता है आश्चर्य युद्ध का सबसे अधिक घातक तत्व क्या होता है, जो आश्चर्य युद्ध होता है उसका सबसे अधिक घातक तत्व कौन सा होता है वो आपको याद करना है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे, आक्रमण करो, आक्रमण करो मतलब क्या होता है, आक्रामक कह सकते हैं आक्रमणात्मक कार्यवाही जो होती है, ठीक है, वो क्या होती है, आपको ये देख लेना है, ठीक है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, युद्ध राजनीति का एक साधन है, स्पष्ट करो कि युद्ध है वो राजनीति का क्या है, साधन है। ये आपको एक कथन दे रखा होगा तो आपको उसको स्पष्ट करना है, वो किसका है, कैसे दिया गया, वो चीज। आधुनिक युग जो कर्म है उनके स्वरूप का विस्तार बताना है, मतलब कि जो आधुनिक युद्ध कर्म है उसका स्वरूप का विस्तार आपको देख लेना है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में छापा युद्ध क्या, छापा मार युद्ध क्या होता है, तो छापा मार युद्ध के लिए आप अच्छे तरीके से याद कर लेंगे, उनके कौन कौन से प्रमुख तत्व हैं और विचार कौन कौन से हैं, ठीक है, वो सब याद करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, देखिए विप्लव कह सकते हैं, विप्लव विरोधी, जो विप्लव विरोधी होती है जिसे हम छापामारी विरोधी भी कह सकते हैं, छापामारी युद्ध बोला यहाँ, छापामारी विरोधी क्या होता है और इसके आधारभूत तत्व कौन कौन से होते हैं वो आप देखेंगे, जिसे विप्लव विरोधी भी कह सकते हैं या फिर छापामार विरोधी भी बोलते हैं। इसके जो आधारभूत तत्व है वो कौन कौन से हैं, उनको अच्छे तरीके से पढ़ लेना है। यहाँ बोला गया है मनोविज्ञान या मनोवैज्ञानिक युद्ध जो होता है, मनोवैज्ञानिक युद्ध कौन से होते हैं, उनके साधन, उनके अध्याय, उनके माध्यम कौन कौन से होते हैं, उनके उद्देश्य क्या है, उनके क्या क्या कार्य होते हैं, इनके मनोवैज्ञानिक युद्ध के अच्छी तरीके से पढ़ लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आर्थिक युद्ध क्या होता है, उनके साधन के बारे में देख लेंगे। आर्थिक युद्ध क्या है, उनके साधन कौन कौन से हैं, वो आप ये पढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, देखिए भयादोहन क्या होता है, भयादोहन जिसे कहते हैं, उनके प्रकार बताओ, और भयादोहन की युद्ध नीति, समीक्षा और तत्व उनके उनके महत्व के बारे में अच्छे तरीके से याद कर लेना है। उसके बाद में है रासायनिक युद्ध क्या होता है, रासायनिक उनके प्रभाव के बारे में, रासायनिक युद्ध क्या है उनके प्रभाव के बारे में, और राज कह सकते हैं राजनयिक युद्ध क्या होता है, राजनयिक युद्ध के बारे में भी आप अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है युद्ध स्तर क्या है और युद्ध के युद्ध चक्र के बारे में देख लेंगे। युद्ध स्तर, युद्ध चक्र को अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कूट योजना। कूट योजना को कूटनीति भी बोलते हैं, उन ये और समरतंत्र में अंतर आपसे पूछता है। कूट योजना क्या होती है, समरतंत्र क्या होता है, उसमें आप अंतर बता दो, ये क्वेश्चन आपको याद कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछता है शीत युद्ध कौन सा होता है, और शीत युद्ध देखो एक होता है शीत युद्ध, एक होता है सीमित युद्ध, फिर नवीन शीत युद्ध का कारण क्या होता है, उसके बाद में एक और युद्ध होते हैं, बहुत सारी तरीके के युद्ध होते हैं, जैसे कि यहाँ देखो गोरिल्ला, जो गोरिल्ला युद्ध होता है उसके बारे में पूछेगा, ये फिर आपसे गोरिल्ला युद्ध क्या होता है इसके बारे में आप याद कर लेना, और नाकेबंदी के बारे में, नाकेबंदी पर टिप्पणी मोस्ट इंपोर्टेंट है, नाकाबंदी किसे कहते हैं इसको, और नाभिकीय युद्ध होता है, देखिए नाभिकीय युद्ध हो गया, अभी बहुत सारे युद्ध देखने को मिलेंगे, देखो जीवाणु युद्ध हो गया, जीवाणु युद्ध, परमाणु युद्ध का प्रभाव क्या होता है, ठीक है, और देखो तड़ित युद्ध का, तड़ित युद्ध का जो समर तंत्र क्या है, तो आपको तड़ित युद्ध देख लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाए जो कॉलेज के कॉलेज में युद्ध की नीति क्या रही है उसके बारे में देख लेना है, और नाकाबंदी आप पहले से बता रखा है, बस इतने क्वेश्चन देखना है, बाकी कुछ नहीं कहूंगा एक्स्ट्रा कुछ पढ़ने के लिए। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन थे आपके एग्जाम के लिए। तो आई होप वीडियो पसंद आई, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस करेंगे और दोस्तों को शेयर करेंगे। मैं आपसे वादा करता हूं कि यहाँ से बाहर कुछ नहीं जाने वाला, बस इतने से क्वेश्चन कर लेना, और एग्जाम से पहले मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा, बस वही पढ़ना है, बाकी कुछ और देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चैनल को आप सब्सक्राइब करो, दोस्तों को शेयर करो। Thank you for watching this videos.